नमस्कार दोस्तों, YouTube channel Ravi LLB में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम दंड प्रक्रिया संहिता के महत्वपूर्ण टॉपिक न्यायालय के दंड देने की शक्तियों के बारे में बात करने वाले हैं, power of criminal courts. और ये CrPC का चैप्टर थ्री है और सेक्शन है 26 टू 35। और इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको LLB, LLM, PCSJ, higher judicial service सहित अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो मिले आपको सबसे पहले। तो आइए शुरू करते हैं। धारा 26, विचारणीय न्यायालय। न्यायालय जो आपराधिक मुकदमे की सुनवाई करेगा, भारतीय दंड संहिता में परिभाषित अपराधों की सुनवाई उच्च न्यायालय, सेशन न्यायालय अथवा न्यायिक मजिस्ट्रेट प्रथम श्रेणी द्वारा की जा सकती है। बलात्कार के मामले में केवल स्त्री पीठासीन अधिकारी ही मामले का विचारण कर सकती है। भारतीय दंड संहिता के अतिरिक्त किसी अन्य विधि द्वारा दंडनीय अपराधों का विचारण उच्च न्यायालय द्वारा अथवा ऐसे न्यायालय द्वारा किया जाएगा जो प्रथम अनुसूची में दर्शाया गया है। धारा 27, किशोर अपराधियों का विचारण। बालकों के मामलों में विचारण के लिए अलग से बाल न्यायालय होते हैं। अगर बाल न्यायालय नहीं है तो ऐसी परिस्थिति में मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट द्वारा बालकों के मामलों का विचारण किया जाता है। इस धारा का उपयोग केवल तब किया जाता है जब न्यायालय में उपस्थित किए गए या लाए गए आरोपी की उम्र 16 वर्ष से कम होगी और उसके द्वारा किया गया अपराध मृत्युदंड या आजीवन कारावास से दंडनीय न हो। धारा 28, दंडादेश जो उच्च न्यायालय और सेशन न्यायाधीश दे सकेंगे। उच्च न्यायालय विधि द्वारा प्राधिकृत कोई भी दंड दे सकता है जिस दंड को भारतीय दंड विधि में भारतीय संसद द्वारा पारित अधिनियम के माध्यम से अधिनियमित किया गया है, वह दंड उच्च न्यायालय द्वारा दिया जा सकता है। ऐसा दंड किसी भी प्रकार का हो सकता है। दंड दिए जाने के संबंध में उच्च न्यायालय भारतीय दंड व्यवस्था की सर्वाधिक शक्तिशाली संस्था है जो किसी भी भांति का दंड दे सकती है। प्रवृत्त विधि में जो भी दंड का उल्लेख किया गया है वह दंड उच्च न्यायालय द्वारा दिया जा सकता है। सत्र न्यायाधीश या अपर सत्र न्यायाधीश द्वारा भी विधि द्वारा प्राधिकृत कोई भी दंड दिया जा सकता है। सत्र न्यायाधीश या अपर सत्र न्यायाधीश द्वारा मृत्युदंड दिए जाने की स्थिति में उच्च न्यायालय से मृत्युदंड दिए जाने की पुष्टि करना अनिवार्य है। इसके अतिरिक्त सहायक सेशन न्यायाधीश 10 वर्ष तक की अवधि का कारावास दे सकता है। धारा 29, दंडादेश जो मजिस्ट्रेट दे सकेंगे। मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट 7 वर्ष तक का कारावास व असीमित जुर्माने से दंडित कर सकते हैं। प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट 3 वर्ष तक का कारावास व दस हजार रुपये तक का जुर्माना या दोनों से दंडित कर सकते हैं। द्वितीय वर्ग मजिस्ट्रेट 1 वर्ष तक का कारावास या पाँच हजार रुपये का जुर्माना या दोनों से दंडित कर सकते हैं। मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट को मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट की शक्तियां व महानगर मजिस्ट्रेट को प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट की शक्तियां प्राप्त होंगी। धारा 30, जुर्माना देने में व्यतिक्रम होने पर कारावास का दंडादेश। जुर्माना अदा न करने पर अतिरिक्त कारावास की सजा कोई भी मजिस्ट्रेट का न्यायालय जुर्माना न देने पर अतिरिक्त कारावास की सजा सुना सकता है। जुर्माना जमा न करने पर कारावास की अवधि एक चौथाई तक अतिरिक्त कारावास दिया जा सकता है।
यदि अपराध भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत किया गया ऐसा अपराध है जो मात्र जुर्माने से दंडनीय है तो जुर्माना देने में व्यतिक्रम होने की स्थिति में अधिरोपित कारावास सादा होगा तथा जुर्माना की धनराशि पचास रुपये तक होने पर अधिकतम दो माह का कारावास तथा जुर्माना धनराशि सौ रुपये तक होने पर अधिकतम चार माह का कारावास और किसी अन्य स्थिति में अधिकतम छह माह का कारावास अधिरोपित किया जाएगा। धारा इकतीस, एक ही मुकदमे में कई अपराधों के दोषी ठहराए जाने के मामलों में सजा। जब एक ही विचारण में एक व्यक्ति एक से ज्यादा अपराध हेतु दोष सिद्ध किया जाता है तब दंड क्रमशः एक के बाद एक प्रारंभ होंगे, परंतु जब न्यायालय निर्देश दे तो एक साथ भोगे जाएंगे। संकलित दंड चौदह वर्ष के कारावास से अधिक नहीं होगा, उस दंड के दोगुने से ज्यादा नहीं होगा जिसे देने के लिए न्यायालय सक्षम है। धारा बत्तीस, इस संहिता के अधीन व्यक्तियों को राज्य सरकार या उच्च न्यायालय सशक्त कर सकती है। आदेश उस तारीख से प्रभावी होगा जिसको व्यक्ति संसूचित हुआ। धारा तैंतीस, नियुक्त अधिकारियों की वही शक्तियां होंगी जो किसी व्यक्ति की हैं जो उस पद पर है। धारा चौंतीस, शक्तियों को वापस लेना। शक्ति राज्य सरकार अथवा उच्च न्यायालय जिसने प्रदान की है वापस ले सकती है। मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट अथवा जिला मजिस्ट्रेट उन शक्तियों को वापस ले सकते हैं जो उनके द्वारा प्रदान की गई थी। धारा पैंतीस, न्यायाधीशों और मजिस्ट्रेट की शक्तियों का उनके पद उत्तराधिकारी द्वारा प्रयोग किया जा सकना। इस संहिता के अन्य प्रावधानों के अधीन रहते हुए किसी न्यायाधीश या मजिस्ट्रेट की शक्तियां और कर्तव्यों का प्रयोग या पालन उसके पद उत्तराधिकारी द्वारा किया जा सकता है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो मिले आपको सबसे पहले। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।